स्वागत है स्टूडेंट हमारे चैनल पर। हम आपके लिए लेकर आए हैं क्लास छः की क्विज अभ्यास, जो कि सप्ताह पचास और 18 जून 2022 को दी गई है। तो इस क्विज अभ्यास में हम आपके लिए लेकर आए हैं तीनों सब्जेक्ट का एक साथ क्विज अभ्यास, जो कि Maths, English और हिंदी विषय का है। तो स्टूडेंट, सबसे पहले आप क्विज देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। शुरू करते हैं Maths का पहला प्रश्न। सार्वजनिक पुस्तकालय ने 2017 में दिल्ली पुस्तक मेले से तीन हज़ार नौ सौ अट्ठावन पुस्तकें और विश्व पुस्तक मेले से 6050 पुस्तकें खरीदी। सार्वजनिक पुस्तकालय ने कुल कितनी पुस्तकें खरीदी? तो यहाँ हम टोटल करके देखेंगे तो ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर होगा, दस हज़ार आठ। प्रश्न नंबर दो है, राहुल ने सोमवार को एक हज़ार दो सौ चौंतीस स्ट्रॉबेरी और मंगलवार को एक हज़ार चार सौ पचहत्तर स्ट्रॉबेरी बेची। दोनों दिन में उसने कुल कितनी स्ट्रॉबेरी बेची? तो यहाँ हम टोटल करके देखेंगे, ऑप्शन नंबर दो सही उत्तर होगा, दो हज़ार सात सौ नौ। तीसरा प्रश्न है, यामा ने मार्च में चार हज़ार दो सौ अस्सी बाइक और अप्रैल में पाँच हज़ार छः सौ अठहत्तर बाइक का निर्माण किया। दोनों महीनों में निर्मित बाइकों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही उत्तर होगा, नौ हज़ार नौ सौ अट्ठावन। अगला प्रश्न है, एक पानी की टंकी में पाँच हज़ार छः सौ सत्तर लीटर पानी है, दूसरी पानी की टंकी में तीन हज़ार नौ सौ चालीस लीटर पानी है, तो दोनों टैंकों में कुल कितना पानी लीटर में है? तो यहाँ दोनों को टोटल कर लेंगे, सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर दो, नौ हज़ार छः सौ दस लीटर। अगला प्रश्न है, एक पेन बनाने वाली कंपनी सोमवार को छः हज़ार दो सौ उनतालीस और मंगलवार को सात हज़ार छः सौ चौपन पेन बनाती है। कंपनी ने उन दो दिनों में कितने पेन का उत्पादन किया? इन दोनों को भी टोटल करके देखेंगे, ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर होगा, तेरह हज़ार आठ सौ तिरानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति ने दो मोबाइल फ़ोन खरीदे, एक मोबाइल की कीमत चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे है और दूसरे की कीमत पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे है। उसके द्वारा खर्च की गई कुल राशि है। दोनों को टोटल कर लेंगे तो ऑप्शन नंबर चार यहाँ सही उत्तर होगा, दस हज़ार नौ सौ अट्ठानवे। अगला प्रश्न है, एक बगीचे में लाल और सफ़ेद गुलाबों की कुल संख्या आठ हज़ार नौ सौ पैंसठ है। यदि चार हज़ार नौ दो सौ अट्ठानवे लाल गुलाब हैं तो बगीचे में सफ़ेद गुलाब कितने हैं? घटा लेंगे, घटाने पर ऑप्शन नंबर चार पर सही उत्तर आएगा। ऑप्शन नंबर चार हमारा सही उत्तर होगा, चार हज़ार छः सौ सड़सठ। अगला प्रश्न है, संजय दो दिनों में चार हज़ार छः सौ अट्ठासी स्ट्रॉबेरी बेची। अगर उसने पहले दिन एक हज़ार दो सौ पैंतीस स्ट्रॉबेरी बेची तो दूसरे दिन बेची गई स्ट्रॉबेरी की संख्या ज्ञात कीजिए, घटा लेंगे। ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर होगा, तीन हज़ार चार सौ तिरपन। अगला प्रश्न है, एक कंपनी तो दो सप्ताह में सात हज़ार पेंसिल बनाती है, पहले सप्ताह में कितनी पेंसिल का उत्पादन हुआ यदि दूसरे सप्ताह में तीन हज़ार चार सौ अस्सी पेंसिल का उत्पादन किया गया? यहाँ इनको घटा लेंगे, घटाने पर ऑप्शन नंबर तीन का सही उत्तर आएगा, तीन हज़ार पाँच सौ बीस।
अगला प्रश्न है, खाली स्थान भरें। एक व्यक्ति ने नौ हज़ार आठ सौ नवासी के दो मोबाइल फ़ोन खरीदे, उनमें से एक की कीमत रुपये तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे है तो दूसरे मोबाइल फ़ोन की कीमत खाली जगह है, खाली जगह में आएगा ऑप्शन नंबर तीन उत्तर सही है, पाँच हज़ार आठ सौ नब्बे। अगला प्रश्न है, खाली जगह भरें। एक फल की दुकान को दो ट्रकों की सहायता से कुल आठ हज़ार आठ सौ बीस आम प्राप्त हुए। यदि एक ट्रक में चार हज़ार नौ सौ तैंतीस आम हैं तो दूसरे ट्रक द्वारा ढोए गए आमों की संख्या खाली जगह है, खाली जगह में आएगा ऑप्शन नंबर दो सही उत्तर तीन हज़ार आठ सौ सत्तासी। इस तरह से ये गणित का क्विज अभ्यास कंप्लीट होता है। हम देखते हैं अब English का क्विज अभ्यास। यहाँ एक पैराग्राफ दिया हुआ है जिसको आप पढ़कर देख सकते हैं, समझ सकते हैं। और प्रश्न नंबर एक है, why was Raja wearing his best clothes. यहाँ ऑप्शन नंबर तीन यहाँ सही उत्तर होगा, because it was a very special day for him. प्रश्न नंबर दो है, why was it it a very special day for Raja. तो यहाँ ऑप्शन नंबर दो सही उत्तर होगा, because he was going to meet someone very important. प्रश्न नंबर तीन है, what does the word anchorage used in the given passage mean. यहाँ ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर हो जाएगा, लूज कोट्स। अगला प्रश्न है, choose the correct meaning of the word fussy. यहाँ पर चूजी ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, complete the sentence with the correct option Raja was going to meet. यहाँ आ जाएगा जलालुद्दीन अकबर, ऑप्शन नंबर दो। अगला प्रश्न है, what did Raja father do. यहाँ ऑप्शन नंबर तीन सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, when did they go to the palace of Fateh Fatehpur Sikri. तो यहाँ ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, what were the two soldiers holding. यहाँ ऑप्शन नंबर तीन सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, complete the given sentence the Mughal palaces were made of. यहाँ ऑप्शन नंबर दो सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, complete the given sentence the royal garden were filled with. Option number तीन यहाँ सही उत्तर हो जाएगा। इस तरह से एक English का क्विज अभ्यास भी अपना सॉरी आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, complete the given sentence the Mughal palace were so beautiful the word beautiful is a N. तो यहाँ वर्ड इसका होगा, ये एडजेक्टिव है, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, Rahmat Khan introduce himself, which part of speech is the word himself. तो यहाँ प्रोनाउन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो सही उत्तर होगा इसका। अगला प्रश्न, इस तरह से ये क्विज English का Quiz abhyaas कंप्लीट होता है। अब हम देखते हैं हिंदी का Quiz abhyaas. पहला प्रश्न है, महात्मा बुद्ध बहुत ज्ञानी महापुरुष थे, ज्ञानी शब्द संयुक्त अक्षर चुनिए। तो यहाँ पर ज्ञ संयुक्त अक्षर है, ऑप्शन नंबर दो पर सही उत्तर है इसका। अगला प्रश्न है, इस बार परीक्षा में सभी बच्चे उत्तीर्ण हुए, परीक्षा शब्द में संयुक्त वर्ण है या संयुक्त अक्षर है, तो यहाँ भी ऑप्शन नंबर दो सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न नंबर तीन, संयुक्त अक्षर त्र से बनकर मिलकर बना शब्द चुनिए। तो यहाँ पर ऑप्शन त्र से मिलकर बना शब्द चुनिए, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर दो सही उत्तर होगा, त्रिभुज, त्र से त्रिभुज बनता है। फिर है अगला प्रश्न है, कक्षा में बच्चे प्रकार की तीन भुजाओं वाला चित्र बना रहे थे, वाक्य को पढ़कर सही संयुक्त शब्द चुनिए। तो यहाँ पर तीन भुजाओं वाला चित्र बना रहे थे, तीन भुजाओं वाला चित्र होता है यहाँ त्रिभुज, ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, ज्ञ संयुक्त अक्षर से कौन सा शब्द बनेगा? विज्ञान, ऑप्शन नंबर दो सही उत्तर है। प्रशांत आज्ञाकारी बालक विद्यार्थी है, आज्ञाकारी शब्द में कौन सा संयुक्त अक्षर प्रयोग किया गया है? तो यहाँ ऑप्शन नंबर तीन पर सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, आधा क प्लस स से बने शब्द को चुनिए। तो यहाँ शब्द है रक्षक, इसमें इन दोनों अक्षरों से मिलकर के आधा क और स से मिलकर बनता क्ष, तो रक्षक ये शब्द सही है। अगला प्रश्न है, पहली कक्षा में कितने तीस विद्यार्थी हैं? वाक्य में संयुक्त अक्षर से बना शब्द कौन सा है? पहली कक्षा में, तो यहाँ कक्षा शब्द सही उत्तर है जो कि ऑप्शन नंबर दो पर है। आधा च और छ से कौन सा संयुक्त अक्षर बना है? यहाँ ऑप्शन नंबर दो सही उत्तर है, अच्छा। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा शब्द छ संयुक्त अक्षर से नहीं बना है? तो यहाँ पर प्रतिज्ञा, जो इस अक्षर से नहीं बना है वो है प्रतिज्ञा। अगला प्रश्न है, आधा ज और पूरा ज संयुक्त अक्षर से बने शब्द को चुनिए। तो यहाँ पर है सही उत्तर ऑप्शन नंबर चार, इज्जत। इनमें से कौन सा शब्द संयुक्त अक्षर से नहीं बना है? तो यहाँ हम देखते हैं ऑप्शन नंबर चार, बचपन, यह संयुक्त अक्षर से मिलकर के नहीं बना है। इस तरह से कक्षा छः का तीनों विषय का Quiz abhyaas कंप्लीट होता है। तो स्टूडेंट्स, आगे के अन्य Quiz abhyaas, अन्य कक्षाओं के Quiz abhyaas, अन्य विषयों के Quiz abhyaas देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल से। धन्यवाद।